अस्सलाम स्टूडेंट्स, हमारा एंजाइम्स का चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो गया है। आज जो हमने करना है वो रिव्यू क्वेश्चंस हैं। Open your books, page 115, multiple choice. What is true about enzyme? आपने इंसर्कल करें बी वाला, they lower the activation energy of a reaction. उसके बाद second, to what category of molecules do enzyme belongs. इस पर सर्कल करें प्रोटीन्स, कि एंजाइम जो है वो किस कैटेगरी से बिलोंग करती हैं, protein. Third, what is a true about cofactor help facilitate enzyme activity, यानी कि एंजाइम की एक्टिविटी को आसान बना देते हैं। फोर्थ पे prosthetic groups are tightly bond to enzyme, circle करें tightly bond to enzyme. Ninth class one से फोर तक जो है वो आपके स्मार्ट सिलेबस में है। फाइव उसके बाद सिक्स जो है वो कोई नहीं है, वन से फोर तक, ठीक है। उसके बाद जो है नेक्स्ट पेज, जो नेक्स्ट पेज पे जो है अंडरस्टैंडिंग द कंसेप्ट, इसमें पहला, दूसरा और सेवन्थ क्वेश्चन है आपका। फर्स्ट, टू, फिर उसके बाद सेवन क्वेश्चन है। How would do you define enzyme, enzyme की डेफिनेशन देनी है, डिस्क्राइब their characteristic, और फिर उसके बाद आपने इसके करेक्टरिस्टिक जो है वो सारे के सारे डिस्क्राइब करने हैं। What do you mean by activation energy, activation energy की definition and why is it referred in the definition of enzyme, और एंजाइम के अंदर उसको रेफर क्यों किया गया है, वो आपने सारे का सारा एक्टिवेशन एनर्जी से सारा स्टार्ट करना है। पेज नंबर जो आपका था स्टार्टिंग में जब आपने किया था तो उसमें आपने यहाँ से, ठीक है, एक्टिवेशन एनर्जी का ऑल कैम यहाँ से स्टार्ट आपने करना है और यहाँ तक इसका लॉन्ग क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। ये वाला आपने यहाँ से सेकंड क्वेश्चन इसका आ गया। फिर उसके बाद जो है वो आपने इसका seventh question, describe the lock and key mechanism of enzyme action. Lock and key mechanism, सिर्फ इंड्यूस फिट मॉडल नहीं आपने पेश करना, सिर्फ lock and key model enzyme action में क्या आना है। उसके बाद short question number one, define cofactor coenzyme, cofactor की डेफिनेशन, कोएंजाइम की डेफिनेशन। उसमें स्मार्ट सिलेबस में आपका सेकंड क्वेश्चन नहीं है, लेकिन ये टॉपिक हम जो है वो कर चुके हैं। What is the main use of enzyme in the paper industry, paper industry के अंदर एंजाइम के यूज़ को आपने बताना है। वन, टू और सेवन आपका स्मार्ट सिलेबस में है। उसके बाद शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो ओनली जो है वो आपका फर्स्ट है, ठीक है। तो अब अगर हमें स्मार्ट सिलेबस आप देखें, स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक अगर देखा जाए तो आपने एंजाइम्स भी कर लिया, उसके बाद करेक्टरिस्टिक ऑफ एंजाइम्स, ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम्स एक्शन किया है, और उसके बाद इसके क्लास वर्क जो है मल्टीपल चॉइस वन से फोर तक है।
होमवर्क अंडरस्टैंडिंग कंसेप्ट जो है वन टू सेवन और शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो आपका वन आ जाता है, ठीक है। ये आपका जो है वो पूरे का पूरा जो है वो आपका कंप्लीट जो है वो हो जाता है। <clears throat> स्टूडेंट्स, इसके बाद जो है वो हम बायो एनर्जेटिक का स्ट्रक्चर जो है वो स्टार्ट करेंगे कि बायो एनर्जेटिक जो है सेवन चैप्टर है आपका, और बायो एनर्जेटिक के अंदर सबसे पहले हम डेफिनेशन देंगे। Bioenergetic and the roles of ATP. Bioenergetic is the study of energy relationship and energy transformation conversion in living organism. Bioenergetic क्या है? स्टडी ऑफ एनर्जी रिलेशनशिप है, एनर्जी का रिलेशनशिप और एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन, यानी कि एनर्जी जो है एक फॉर्म से दूसरी एनर्जी में चेंज होती है in living in organism, living organism. तो आपका शॉर्ट क्वेश्चन आया, define bioenergetics, study of energy relationship, energy transformation in living organism. इसके बाद रोल ऑफ आ गया इसका। Organism obtain energy by metabolizing the food that they eat और प्रिपेयर। ऑर्गेनिज्म जो है वो कैसे एनर्जी को हासिल करते हैं, या तो वो फूड जो खुद तैयार करते हैं या फिर जो है वो फूड जो खाते हैं उसकी मेटाबॉलिज्म होती है जिसकी वजह से एनर्जी प्रोड्यूस होती है। Food contains potential energy in its bond. Food के अंदर जो एनर्जी होती है वो पोटेंशियल एनर्जी होती है। When these bonds are broken down, जब ये बॉन्ड ब्रेक डाउन होते हैं, यानी कि C six eight twelve O six जो है उसके दरमियान जो बॉन्डिंग होती है वो ब्रेक होती है। Large amount of kinetic energy usually release, और इसमें जो एनर्जी होती है पहले पोटेंशियल एनर्जी होती है, जब वो बॉन्ड ब्रेक होती है तो उसमें कौन सी होती है, kinetic energy. Some of this energy store in the form of potential energy. कुछ एनर्जी जो होती है पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर रहती है in the bonds of ATP molecules के अंदर, while the rest escape as heat, और कुछ एनर्जी जो होती है वो हीट के तौर पे एस्केप हो जाती है। Potential energy store in ATP is again transferred into kinetic energy. जो एटीपी के अंदर जो एनर्जी होती है वो पोटेंशियल एनर्जी होती है, वो कहते हैं दोबारा काइनेटिक एनर्जी में चेंज होती है to carry out life activities. जब उससे हम उस एनर्जी से जब ज़िंदगी की मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ लाइफ, जैसे लाइफ एक्टिविटीज़ क्या है, रेस्पायर रेस्पिरेशन हो रही होती है, मूवमेंट हो रही होती है, सेल्स ग्रोथ हो रही होती है, तो उसके दौरान ये जो एटीपी के अंदर पोटेंशियल एनर्जी होती है वो किस में चेंज हो जाती है, वो काइनेटिक एनर्जी में। कि इस तरीके से उसमें बताया कि एनर्जी जो है वो उसका आपस में रिलेशनशिप एंड ट्रांसफॉर्मेशन के तमाम ऑर्गेनिज्म जो हैं वो फूड जो तैयार करती हैं या खाती हैं, तैयार कौन करते हैं प्लांट्स, और खाते कौन हैं जो एनिमल्स होते हैं, उसकी जब मेटाबॉलिज्म होती है तो एनर्जी जो है प्रोड्यूस होती है और फूड के दरमियान जो बॉन्डिंग होती है वो ब्रेक डाउन होती है, जिसकी वजह से काफ़ी एनर्जी जो है वो जो है वो रिलीज़ होती है। जब फूड होती है तो उसके अंदर एनर्जी जो होती है वो पोटेंशियल एनर्जी होती है, लेकिन जब वो फूड ब्रेक डाउन होती है तो उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी होती है। उस एनर्जी का कुछ हिस्सा जो है वो जो स्टोर हो जाता है एटीपी के अंदर, और कुछ एनर्जी जो होता है वह हीट के तौर पे एस्केप हो जाता है।
पोटेंशियल एनर्जी जो एटीपी के अंदर होती है वो दोबारा काइनेटिक एनर्जी में ट्रांसफ़र हो जाती है ताकि उससे ज़िंदगी की दूसरी एक्टिविटीज़ जो है वो परफॉर्म की जा सके। Plants and some micro organism photosynthetic bacteria and algae prepare their own food from carbon dioxide and water in the presence of light by process called photosynthesis. कहता है पौधे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया और एल्जी जो हैं वो खुराक को तैयार करते हैं किस से? कार्बन डाइऑक्साइड से, वाटर से, और किसकी प्रेजेंस में? लाइट की प्रेजेंस में। उस प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। Whereas animals, fungi and many microorganism, non photosynthetic bacteria and protozoa get the get the prepare food. और जो एनिमल्स होती हैं, फंजाई होती हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होती हैं, वो क्या कहते हैं, ये बनी बनाई खुराक को इस्तेमाल करते हैं। स्टूडेंट कल इंशाअल्लाह ताला इसका नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। आज आपने सिर्फ इसकी बायोएनर्जेटिक एंड their roles, ठीक है, ये इसका रूल्स आ जाएगा, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज़।